Hi Friends, मैं हूँ सुधा और आज मैं लेकर आई हूँ चिकन कोरमा की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही इजी प्रोसेस में हम चिकन कोरमा बना के रेडी करेंगे। आपको इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, तो आप रेसिपी को पूरा अंत तक देखें। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। चिकन कोरमा बनाने के लिए हम यहाँ पे 500 ग्राम चिकन ले लिए हैं, जिसे हम बहुत ही अच्छी तरह से वॉश कर लिए हैं। इसके अंदर हमें काली मिर्च का पाउडर डाल देना है, यानी कि ब्लैक पेपर। साथ ही हम इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देंगे। सॉल्ट आप इसके अंदर एकदम थोड़ा सा डालें, क्योंकि बाकी का नमक हम ग्रेवी में डालेंगे। और इसके अंदर हमें थोड़ा सा ऑयल डाल देना है। यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल डाली हूँ और इसे हमें अच्छी तरह से पूरा मिक्स कर लेना है चिकन में। तो इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल डाल के हम चिकन में इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इन्हें मिक्स करने के बाद से यहाँ पे हम एक पैन रख दिए हैं। पैन में हमें थोड़ा सा घी डाल देना है। तो इसके अंदर हम थोड़ी सी घी डाल देते हैं। अगर आपके पास घी ना हो तो आप इसके अंदर रिफाइंड ऑयल भी डाल दें। तो यहाँ पे पैन में हम घी डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। इसके बाद से हमें इसके अंदर चिकन के पीसेस को डाल देने हैं। तो यहाँ पे हमारे जितने भी पीसेस हमारे पैन में आएंगे उतने पीसेस हम रख यहाँ पे डाल देंगे। इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद से हमें ढक्कन को लगा देना है और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे हम चिकन को अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे चिकन को हम पूरा तल नहीं रहे हैं, बस हम इन्हें रोस्ट करना है। तो ढक्कन को हटा देंगे और चिकन को दूसरी साइड से भी हम पलट लेते हैं। ये देखिए, चारों तरफ से हमें चिकन को बहुत ही अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आप थोड़ा ही घी या फिर तेल का इस्तेमाल करें और उससे बस चिकन को अच्छी तरह से रोस्ट कर लें। तो चारों तरफ से हम चिकन को इसी तरह से रोस्ट कर लेंगे। तो फिर से ढक्कन को लगा देते हैं और थोड़ी टाइम बाद फिर से हम ढक्कन को हटा के चिकन को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे चलिए ढक्कन को हटा देते हैं। इसके बाद से हम चिकन को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे चिकन जो है हमारा बहुत ही अच्छी तरह से रोस्ट हो गया है। चिकन के ऊपर एक बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन यहाँ पे लेयर आ चुका है। तो अभी हम चिकन को क्या करेंगे, निकाल देंगे और बिल्कुल इसी प्रोसेस में बाकी का जो चिकन है उसे भी हम रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे सारे चिकन बहुत ही अच्छी तरह से रोस्ट हो गए हैं, तो इन्हें रख देते हैं। इसके बाद से हम यहाँ पर एक कढ़ाई रख दिए हैं और जिस पैन में हम चिकन को रोस्ट किए थे उसमें हम घी का इस्तेमाल किए थे, तो इसके अंदर हम घी को पूरा डाल देते हैं, जितना भी हमारा घी बचा हुआ था, और इसके अंदर हम रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। तो घी और रिफाइंड ऑयल आप एक साथ मिक्स करके ले लें।
इसके बाद से हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे। तो तेल जैसे ही हमारा गर्म हो जाएगा, हम यहाँ पे बारीक कटा हुआ प्याज ले लिए हैं। तो प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन करके अच्छी तरह से फ्राई करके हम प्याज को बाहर निकाल लेंगे, यानी कि प्याज का हमें बेरिस्ता बना लेना है। तो इसे हम गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे और इस तरह से स्पैचुला की हेल्प से इसे बार बार कंटिन्यू मिक्स करते हुए हम प्याज को पूरी तरह से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो प्याज यहाँ पे हमारा बहुत ही अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसे अब एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे हम फ्राई किया हुआ प्याज को निकाल दिए हैं, अभी इन्हें रख देंगे। इसके बाद से इसके अंदर हमें एक सूखी लाल मिर्च को तोड़ के ले लिए हैं, लौंग ले लिए हैं, इलायची लिए हैं, दालचीनी लिए हैं और थोड़ा सा जीरा ले लिए हैं, यानी कि इसके अंदर हमें खड़े गरम मसाले डाल देने हैं। इसे हम चटकने तक थोड़ा वेट कर लेंगे। इसके बाद से हमें इसके अंदर पेस्ट किया हुआ प्याज डाल देना है। तो यहाँ पे मैं दो मीडियम साइज़ के प्याज को ग्राइंडर में बहुत ही अच्छी तरह से पेस्ट कर ली हूँ। इसके बाद से हम इसे इसमें तेल में डाल देंगे प्याज को। आप चाहे तो प्याज को ग्रेट कर लें या फिर आप इसे पेस्ट कर लें। तो यहाँ पे हम प्याज को डाल के इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ी टाइम तक हमें प्याज को पका लेना है थोड़ा सा। तो यहाँ पे प्याज जो है हमारा थोड़ा पक चुका है। इसके बाद से हम इसके अंदर डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही में हम दो सूखी लाल मिर्चें भी इसमें एक साथ ही पेस्ट कर लिए, क्योंकि मेरे पास सूखी लाल मिर्चों का पाउडर नहीं था तो मैं यहाँ पे अदरक लहसुन के साथ ही दो सूखी लाल मिर्चों को डाल के पेस्ट कर ली। तो इसके अंदर हमें अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज को भी अच्छी तरह से पहले भून लेना है। तो थोड़े टाइम तक हम प्याज को भी और अदरक लहसुन का जो पेस्ट हम इसमें इस्तेमाल किए हैं उसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे। तो यहाँ पे जो प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट है बहुत ही अच्छी तरह से भुन चुका है। इसके बाद से हम इसके अंदर बहुत ही बेसिक से मसाले डाल देंगे। इसके अंदर हमें थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डाल देना है। यहाँ पे आधा चम्मच हम जीरे का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच हम इसके अंदर धनिया का पाउडर डालेंगे और इसके अंदर हमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देना है और इसके बाद से हम इसके अंदर थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। तो यहाँ पे हम इन बेसिक से मसालों को डालकर इसके अंदर थोड़ा पानी ऐड कर देते हैं ताकि जो हमारे मसाले हैं बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो जाए। तो यहाँ पे मसालों का इस्तेमाल हमें ज़्यादा नहीं करना है, बस थोड़े थोड़े लेके हम सारे मसाले इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए हमें मसालों को बहुत ही अच्छी तरह से पका लेना है। अगर आपके इसके अंदर थोड़ा और पानी की ज़रूरत पड़े तो आप इसके अंदर थोड़ा और पानी ऐड कर लें। बस यहाँ पे हमारे मसाले आप देख पा रहे हैं पक गए हैं। तो अभी इसके बाद हमें इसके अंदर दही डाल देना है। तो यहाँ पे मैं दही को बहुत ही अच्छी तरह से फेंट ली हूँ और गैस के फ्लेम को आप पूरी तरह से लो कर दें। लो फ्लेम पे ही आप इसके अंदर दही डालें। तो दही डालकर हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। तो मसालों के साथ ही हम इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और यहाँ पे हम पूरा दही का अच्छी तरह से इस्तेमाल कर लेंगे। तो यहाँ पे हम बहुत अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करते हुए हम दही के साथ ही मसालों को बहुत ही अच्छी तरह से पकाना है। दही के डालने के बाद से हम इसके अंदर अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसके अंदर हमें थोड़ी सी चीनी डाल देनी है, क्योंकि हम इसके अंदर दही का इस्तेमाल किए हैं। तो इस तो मसालों का जो टेस्ट है उसको बैलेंस करने के लिए हम इसके अंदर थोड़ी सी चीनी डाले हैं। तो अगर आपको चीनी पसंद ना हो तो आप इसे स्किप भी कर दें, लेकिन अगर आप चीनी डालते हैं तो उससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो मसालों को हमें बहुत ही अच्छी तरह से पका लेना है। आप देख पा रहे हैं ना, यहाँ पे मसालों में से ऑयल जो है हमारा अलग हो चुका है, यानी कि मसाले जो हैं बहुत ही अच्छी तरह से पक गए हैं दही के साथ भी। इसके बाद हम जो रोस्ट किया हुआ चिकन था, चिकन को भी हम इस मसालों में डाल देते हैं और मसालों के साथ ही इसे अच्छी तरह से हम पहले मिक्स कर लेंगे। तो हम इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद एक साइड में हम गर्म पानी रख दिए थे, तो यहाँ पे हम गर्म पानी साथ ही में डाल देते हैं। तो आपको जितना गर्म पानी डालना है, मतलब आपको जितनी ग्रेवी चाहिए, और चिकन को भी तो कुक करने के लिए हमें पानी की ज़रूरत है, तो यहाँ पे उस हिसाब से आप इसके अंदर पानी डाल दें। तो इसके अंदर हम गर्म पानी डाल दिए हैं। डालने के बाद से एक बार ढक्कन को लगा देते हैं और गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और पाँच मिनट बाद हम ढक्कन को हटा के चिकन को एक बार चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे हम ढक्कन को हटा के एक बार चेक कर लेते हैं। तो अभी जो चिकन है हमारा कुक हो रहा है, अभी चिकन कुक अच्छी तरह से नहीं हुआ है। इसके बाद से हमें इसके अंदर काजू और बादाम का पेस्ट डाल देना है। तो यहाँ पे हम काजू और बादाम को अच्छी तरह से पेस्ट कर लिए थे, तो काजू बादाम के पेस्ट को आप इस ग्रेवी में डाल दें। तो ये देखिए काजू बादाम का पेस्ट जैसे ही डालें, ग्रेवी यहाँ पे बहुत ही अच्छी से थिक हो गई। तो इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इन्हें मिक्स करने के बाद से हम गैस के फ्लेम को पूरी तरह से लो कर देंगे और इसके अंदर हमें इस तरह से बारीक कटी हुई हरी मिर्चें भी डाल देनी है। तो आप तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। ध्यान रखें हम स्टार्टिंग में भी दो सूखी लाल मिर्चों मिर्चें भी इसके अंदर दिए थे। उसके बाद हम इसके अंदर हरी मिर्च दिए। तो ढक्कन को लगा देना है हमें और गैस के फ्लेम को लो करके चिकन को हम पकने देंगे। तो यहाँ पे बीच-बीच में आप ढक्कन को हटा के चिकन को चेक करते रहें। तो अभी भी यहाँ पे हमारा चिकन अभी कुक होगा, अभी उतनी अच्छी तरह से कुक नहीं हुआ है। तो 10-15 मिनट बाद आप ढक्कन को हटा हटा के आप चिकन को चेक करते रहें। तो फिर से हम ढक्कन को लगा देंगे और चिकन को कुक होने देंगे।
तो यहाँ पे चलिए ढक्कन को हटा लेते हैं और चिकन को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे चिकन को अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा चिकन है यह कुक हो चुका है। अभी यहाँ पे हमारा एकदम लास्ट प्रोसेस है। इसके अंदर हमारा जो फ्राई किया हुआ प्याज था, जो हमने पहले ही फ्राई करके रखे थे, तो इसके अंदर फ्राई किया हुआ प्याज डाल देना है हमें। और इसके अंदर हमें डाल देना है गरम मसाला पाउडर। ये होममेड गरम मसाला पाउडर है। इसके बाद से हमें इसके अंदर डालना है केवड़ा जल। तो यहाँ पे अगर आपको ज़्यादा सेंट वगैरह पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर दें। हम इसके अंदर एक चम्मच केवड़ा जल डाल देंगे और अभी हम इसमें कुछ भी नहीं डालना है। इसे अच्छी तरह से चिकन में पूरा मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे इसे पूरा अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद से हम ढक्कन को अब लगा देंगे और गैस को बंद कर देंगे। और यहाँ पे हम पाँच मिनट बाद हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो आप इसे रोटी के साथ सर्व करें या फिर नान के साथ सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये हमारा चिकन जो है बन के तैयार है, चिकन कोरमा। इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर दिए हैं। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप इस चिकन कोरमा की रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.